और इस खबर पर हमारे साथ हमारे संवाददाता अमन लाइव जुड़े हुए हैं। अमन, तेईस शव मिलने से हड़कंप मच गया था। फिलहाल शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है, लेकिन आसपास के लोगों से कोई जानकारी इकट्ठा हो पाई है कि ये शव वहां पर पहुंचे कैसे?
देखिए, आपको निश्चित तौर पर बता दूं कि अब जो शव थे 23 मवेशी थे, उसको पुलिस ने कल ही निकाल लिया था दिन में।
जी।
उसके बाद कल ही उन्होंने डीएम कौशल राज शर्मा ने स्वयं उसकी जानकारी लेते हुए उसको पोस्टमार्टम के लिए भेजा, लेकिन उसके बाद अभी किसी भी तरीके की कोई साफ तौर पे औपचारिक पुष्टि नहीं आई है।
जी।
लेकिन डॉक्टर्स के मुताबिक जो मवेशी थे उनका कहीं ना कहीं निमोनिया लगने से या गैस्ट्रो के प्रॉब्लम से उनका जो मृत्यु के कारण साफ हुआ है।
जी।
लेकिन उसके बाद अभी किसी भी तरीके से किसी का कोई औपचारिक बयान या किसी प्रत्यक्षदर्शी का कोई बयान सामने नहीं आया।
हम्म, हम्म।
जी।
जी अमन, इस पूरे मामले में एक सवाल ये भी बनता है कि ये जो पशु थे ये आसपास ही रहने वाले किसी इंसान की डेयरी के थे या फिर ये कहीं और मरे और इनकी लाशों को यहाँ लाकर के डंप कर दिया गया?
देखिए, अभी किसी भी तरीके की कोई औपचारिक जानकारी नहीं आ रही, लेकिन कहीं ना कहीं ये आपको बता दूं कि ये मवेशी जो थे ये आसपास के भी हो सकते हैं या बाहर के भी हो सकते हैं, क्योंकि किसी भी तरीके की कोई औपचारिक जानकारी नहीं आई है। और अगर ग्रामीणों की बात करें तो ग्रामीणों की तरफ से भी कोई औपचारिक बयान नहीं आया है, तो इसकी पुष्टि नहीं की जा सकती।
जी।
लेकिन अगर बात करें हम वहां के गांव की, तो गांव में भी इसी तरीके का माहौल है, तो कुछ साफ कह नहीं जा सकता। जी।
जी, इसके अलावा पुलिस ने यह भी साफ किया है कि ये मवेशी, इनमें गाय, भैंस, बकरियां अलग-अलग चीज थी या एक ही पशु थे ये सभी?
नहीं, देखिए, उस पे गाय भी थी और भैंस भी थी और कहीं ना कहीं जो जानवरी जानवर है और, और भी अन्य जैसे उसमें कुत्ता भी था, बहुत सारे जानवर थे।
जी, जी।
कुल मिलाकर के 4-5 अलग-अलग प्रजाति के जानवर थे जो कि उसमें पाए गए हैं।
जी, धन्यवाद अमित हमारे साथ।
जी।